मेरी सरचित बेटी पर एक रचना, आब लोगों के सामें प्रसुत करती हो सिर्व कोक में मारोगे बेटी तो, कोक में मारोगे बेटी तो, खुशी कहां से पाओगे कोख में मारोगे बेटी तो खुशी कहां से पाओगे जन्मना लेगी बेटी तो मा कैसे कह पाओगे कोख में मारोगे बेटी तो खुशी कहां से पाओगे जन्म ना लेगी बेटी तो मा कैसे कहपाओगे बेहन नहीं होगी तो फिर सुना होगा रक्षा बन्धन कैसे बंश बढ़ा कर पितरों का सरपड़ कर पाओगे नवरात्रा के पूजन में तब किसको भोज कराओगे नवरात्रा के पूजन में तब किसको भोज कराओगे चरड़ पखारे बिना कहो फिर पुरने कहां से पाओगे बेटी हूँ मैं बेटी हूँ मैं बेटी हूँ मैं बोज नहीं हूँ जखवालो नहीं बचाए बेटी को तो रो रो कर पच्छता आओगे नहीं बचाए बेटी को तो रो रो कर पच्छता आओगे हमारे देश की वखिड़ी निरंतर प्रदभी प्राक्त कर रही है पर कही न कहीं मुझे लगता है कि वो बज़र्गों का समान करना हूँ जा रही है तो और वखिड़ी को जागरित करने के लिए चार पंतियां मैं उन्हें समर्बित करती हूँ सुने जिस घर में बुज़र्गों का सरी समान नहीं होता जमाना है गवास का भला परणा नहीं होता अगर पाना है नहमत तो करोन की सना सेवा उनके आशीष से उचा करनी समान नहीं होता और ये कविता मैं भारती के चड़नों मैं समर्बित करती हूँ इसके बाद में अपना स्थान रह करगी सुनेगा आओ मात्र भुमे कागान करे विर्योधाओ का धान धरे मातम्ड ना किया पाने निर संस्क्रत का समान करे आओ याद करे संदों को तो हराए हम उनकी वाडी परी रहे हम सब बरके पानमन तुछे वीणा पाणी हिंदों मुश्लिम से किसाई सबी दिरंगे के साथी जब तक भारत में एका है अकशुन है अपनी ठाथी मर्यादा पुर्शोतम श्री राम नाव की जीत है नेकटा इस भारत में आपस में बस प्रीत है हर नर में बस राम बस नारी में जहां बस सीता हो एक हात मेरा मायन तुझे में भगवत गीता हो धन्यवाज जैही जैभारत